Cambridge Senior English Translation by R N Mishra course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 255 एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Exercise 30 ऑफ 255। ओके, तो do it into English. हम लोग क्या करने वाले हैं? What are you do? तुम कहाँ जाने को हो? Where are to go? हम लोग इन्फिनेटिव्स कर रहे हैं इसलिए सब जगह टू का इस्तेमाल हो रहा है। वह कब आने वाला है? When is to come? वह क्यों त्याग पत्र देने को है? Why is she to resign? ये देखिए, आप लोग कब मकान खरीदने वाले हैं? When are you purchase a house? When are you to buy a house? आलोक इस काम को क्यों करने वाला है? Why is Alok to do this work? Sheila क्यों मुस्कुराने वाली है? Why is Sheila smile? रश्मि कैसे रोने को है? How is Rashmi to weep? Next, तुम कब यहाँ कार बेचने वाले हो? When are you to sell this car? तुम कब यह कार बेचने वाले हो? When are you to sell this car? Rahul क्या करने को है? What is Rahul to do?
नेक्स्ट, तुम मेरी सहायता क्यों करने वाले हो? Why are you to help me? वह क्यों नाचने को है? Why is she to dance? तुम कब विवाह करने वाले हो? When are you to marry? वह क्यों उपवास करने को है? Why is he to fast? Next, तुम परीक्षा क्यों नहीं देने वाले हो? Why are you not to take the examination? Why aren't you to take the examination? वह विद्यालय क्यों नहीं जाने को है? Why is she not to go to school? Why isn't she to go to school? Next, वह तुम्हारी सहायता क्यों नहीं करने वाला है? Why is he not to help you? Why isn't he to help you? ठीक है, आगे देखिए। Hints for exercise 30. त्याग पत्र देना टू रिजाइन, खरीदना टू बाई और टू परचेज, मुस्कुराना टू स्माइल, रोना टू वीप, बेचना टू सेल, सहायता करना हेल्प, विवाह करना टू मैरी, उपवास करना टू फास्ट, परीक्षा देना to take the examination. Concept के तरफ आइए। यहाँ पे हम लोग क्या देखें? Use of when, use of where, use of why, use of how, use of whom और use of what. When, where, why, how.
whom, what, इन सब का यूज़ देखें हम लोग। प्रश्नवाचक वाक्य में यदि कब, कहाँ, क्यों, कैसे, किसे, किसको, किन्हें, किनको, क्या रहे तो अंग्रेजी अनुवाद में सबसे पहले इनकी अंग्रेजी when, where, why, how, whom, what लिखें। फिर सब्जेक्ट के अनुसार is, एम, आर लिखें। इसके बाद सब्जेक्ट और तब इन्फिनेटिव और अन्य शब्द दें। स्ट्रक्चर ध्यान से लिखिए, ये हम लोग इसी स्ट्रक्चर के बेस पे सारा एक्सरसाइज ऊपर सॉल्व किए थे। When plus am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. Where plus is am, am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. Why plus am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. How plus am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. Whom plus am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. What plus am is are plus subject plus not plus infinitive plus other words. ठीक है, आप चाहें तो नॉट को isn't या aren't के रूप में सब्जेक्ट के पहले भी रख सकते हैं। नीचे के वाक्यों को ध्यान से पढ़ें। तुम लोग क्या करने को हो? तुम लोग क्या करने वाले हो? What are you to do? वह कब आने को है? वह कब आने वाला है? When is he to come? वह कहाँ जाने को है? वह कहाँ जाने वाली है? Where is she to go? आप किसे पढ़ाने को हैं? आप किसको पढ़ाने को हैं? आप किसे पढ़ाने वाले हैं? आप किसको पढ़ाने वाले हैं? Whom are you to teach? वे लोग क्यों दौड़ने को हैं? वे क्यों दौड़ने वाले हैं? Why are they to run? हम यह काम कैसे करने को हैं? हम यह काम कैसे करने वाले हैं? How are we to do this job? Ravi क्या नहीं करने को है? रवि क्या नहीं करने वाला है? What isn't Ravi to do? What is Ravi not to do? आगे देखिए, वे परीक्षा क्यों नहीं देने को हैं? वे परीक्षा क्यों नहीं देने वाले हैं? Why are they not to take the examination? Why aren't they to take the examination? Note, कर्ता के बाद क्या रहने पर व्हाट का व्यवहार होता है, परंतु कर्ता के पहले क्या रहने पर व्हाट का व्यवहार नहीं होता है।